हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब ठीक ठाक होंगे। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं भारत के एक बहुत ही मशहूर राज्य Assam me ghumne की किन्हीं सात सबसे बेस्ट जगहों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी लिस्ट के सातवें नंबर से। सातवें नंबर पर हमारी लिस्ट में हमने तेजपुर को रखा है। तेजपुर असम के नॉर्दर्न पार्ट में मौजूद एक बहुत ही ज्यादा फेमस टूरिस्ट अट्रैक्शन है। तेजपुर के आसपास आप अग्निगढ़ हिल, महाभैरव टेम्पल और नमेरी नेशनल पार्क देख सकते हैं। महाभैरव टेम्पल लॉर्ड शिवा को समर्पित एक मंदिर है। अग्निगढ़ हिल से आपको यहाँ का काफी सुंदर पैनोरामिक व्यू देखने को मिलता है। Nameri national park nature lovers की पसंदीदा जगहों में से आता है। यहाँ आप बर्ड्स की कुछ रेयर स्पीशीज को भी देख सकते हैं जो आपको केवल इसी इलाके में नजर आएंगी। छठे नंबर पर हमने असम का हृदय कहे जाने वाले जोरहाट कस्बे को रखा है। अगर आपको नहीं पता हो तो बता दूं, यह शहर असम का सबसे सुंदर पिक्चर्स सिटी माना जाता है। इस शहर में चाय ढेर मात्रा में उगाई जाती है, जिसकी चुस्कियां लेकर हर भारतीय तरोताजा महसूस करता है। दोस्तों, यहाँ की टी गार्डन्स अपने आप में ही किसी अट्रैक्शन से कम नहीं है। इस शहर को टी कैपिटल ऑफ असम भी कहा जाता है। इस शहर में आपको कल्चर, हिस्ट्री और नेचर का एक परफेक्ट ब्लेंड देखने को मिलता है। उम्मीद है आपको ये शहर भी जरूर पसंद आएगा। पांचवें नंबर पर आती है एक बड़ी ही खूबसूरत जगह जिसको अक्सर लोग हाफलोंग के नाम से जानते हैं। अगर आप असम में कोई शांति भरी जगह ढूंढ रहे हैं तो ये डेस्टिनेशन सिर्फ आप ही के लिए है। हाफलोंग एक बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन है जो असम के दीमा हसाओ जिले का सबसे पॉपुलर डेस्टिनेशन है। ये हिल स्टेशन लस ग्रीन जंगलों, झरनों, झीलों से घिरा हुआ है। यहाँ पर आप ट्रैकिंग, हाइकिंग, कैंपिंग जैसी चीजें तो कर ही सकते हैं। साथ ही यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग जटिंगा बर्ड सेंचुरी भी मिलेगी, जहाँ दुनिया भर से पक्षी आते हैं और इस जगह पर सुसाइड करते हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग जगह है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए। फोर्थ नंबर पर हमने असम के एक बड़े ही मशहूर और ऐतिहासिक कस्बे शिवसागर को रखा है। ये असम की एक पॉपुलर अट्रैक्शन है जो कभी अहोम किंगडम का घर हुआ करती थी। इस जगह की कल्चरल सिग्निफिकेंस होने के साथ साथ हिस्ट्री भी यहाँ की काफी इंटरेस्टिंग है। इस जगह पर आपको रंगहर, जॉयसागर टैंक और तलातल जैसे कई हिस्टोरिकल स्ट्रक्चर्स भी देखने को मिलेंगे। जॉयसागर टैंक दुनिया का सबसे बड़ा मैन मेड वाटर टैंक है। वही तलातल घर जो अहोम किंगडम के राजा का पैलेस होता था। अगर आप हिस्ट्री और कल्चर जैसी चीजों में इंटरेस्ट रखते हैं तो एक बार आपको शिवसागर जरूर जाना चाहिए। थर्ड नंबर पे हमने एक ऐसी जगह को रखा है जिसके बारे में आप सब ने अपनी किताबों, अखबारों में जरूर पढ़ा होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी के बारे में। यहाँ आपको नॉर्थ ईस्ट के ट्रेडिशंस के साथ साथ मॉडर्न लाइफ का एक परफेक्ट ब्लेंड देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको कई सारे टूरिस्ट अट्रैक्शंस जैसे Umananda island, Assam state museum और कामाख्या टेम्पल जैसी कई जगहें देखने को मिलेंगी। कामाख्या देवी का मंदिर भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है और उमानंद आइलैंड भी एक छोटा सा मगर बहुत ही पॉपुलर और खूबसूरत आइलैंड है। गुवाहाटी एक वाइब्रेंट और डायनेमिक सिटी है जहाँ के आर्ट, कल्चर, फूड और हिस्ट्री सब कुछ लाजवाब है।
सेकेंड नंबर पर हमने माजुली को रखा है। दोस्तों माजुली एक बड़ा ही यूनिक और दुनिया का सबसे बड़ा रिवरिन आइलैंड है। नेचुरल ब्यूटी और रिच कल्चर के परफेक्ट ब्लेंड की वजह से ये आइलैंड टूरिस्ट को बहुत ज्यादा पसंद आता है। इस आइलैंड के दोनों तरफ से ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, यानी ये आइलैंड इस नदी के बीच में मौजूद है, यानी इस आइलैंड के चारों तरफ ब्रह्मपुत्र नदी की धारा बहती है। इस आइलैंड तक जाने के लिए आपको फेरी और मोटर बोट्स मिल जाएंगी। यहाँ पर मौजूद सत्र और मोनास्ट्रीज यहाँ के कल्चर का अभिन्न अंग मानी जाती है, जिन्हें यूनेस्को के द्वारा भी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज का खिताब दिया गया है। Cycling, hiking, river rafting, fishing, bird watching जैसी एक्टिविटीज यहाँ आने वाले टूरिस्ट को बेहद पसंद आती हैं। पहले नंबर पर है काजीरंगा नेशनल पार्क। दोस्तों ये नेशनल पार्क चार सौ तीस वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है, जो घने जंगलों, घास के मैदानों के साथ साथ काफी डाइवर्स वाइल्ड लाइफ से भरा हुआ है। दुनिया भर में जितने भी एक सींग वाले राइनोज पाए जाते हैं, उनमें से दो तिहाई भारत के इसी क्षेत्र में पाए जाते हैं। ये national park UNESCO world heritage sites के लिस्ट में भी शामिल है। इस इलाके में आप ट्रैकिंग, जंगल सफारी, बर्ड वॉचिंग जैसी एक्टिविटीज का आनंद ले सकते हैं। ट्राइबल फोक डांस को देखना और काकोचंग वाटरफॉल के ठंडे पानी में स्नान करना भी यहाँ आने वाले लोगों की फेवरेट एक्टिविटीज में से एक है। दोस्तों कैसा लगा आज का ये वीडियो कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको और भी मिलते रहे। Thanks for watching, stay tuned with Explore Y R S.